कि अज आज हम लोग सीखेंगे roller scale और protector की मदद से isometric drawing किस तरह से ड्रा किया जाता है तो जैसे हम देख पा रहे हैं कि यह हमारा roller scale क्यों और यह यह प्रोटेक्टर इन दोनों का इस्तमाल करके आज हम लोग बनाएंगे isometric drawing न लित करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे एक straight line डूकरेंगे जैसे कि हम लोग करते हैं isometric बनाने के लिए सबसे पहले simply एक line कर लेंगे हम लोग कि इसकी बाद क्या करेंगे इस line पे कहीं भी एक point generate करेंगे suppose that एक पॉंड मैंने यहां generate कि नेक्स्ट श्टेप क्या होगा कि प्रोटेक्टर को लेंगे हम और इसको इस तरह से मैच करेंगे जीरो और 180 के साथ और इसके बाद यहां से तीन पॉइंट्स हम लोग ड्रो करेंगे क्योंकि हम लोगों को पता है कि आइसोमेट्रिक ड्रोइंग बनाने के लिए किन एंगल को यूज़ करतें सारी दो एंगल करते हैं एक हैं 30 डिग्री और 90 दिग्री तो यहां से सबसे पहले हम लोग लेते हैं यह 30 डिग्री 10 20 एं 30 डिग्री पर पॉइंट जनेरेट कर लिए और इसके बाद यह रहा हमारा 90 डिग्री और वापस से हम लोग इस पॉइंट से यानि कि यहां से 10 20 और यह 30 कि तो इस तरह से हम लोगों ने तीन पॉइंट जनेरेट कर लिया यह 30 90 और यह 30 कि इसकी बाद क्या करना है हमको जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं हम लोग को पर सब्सक्राइब करते हैं इस लाइन को मैच करते हुए कि इस पॉइंट को मैच करते हुए यहां से हम लेंगे से 10 20 30 40 50 60 80 70 80 90 और यह हैं एक पॉइंट कर लिए और इसको मैच कर दिए हैं हो गया है इसके बाद हमको क्या करना है यह दैमेंस हमारा है 50 तो यहां से 50 करना है 10 20 30 40 और यह 50 मेरा यहां पर हो रहा है ठीक है फिर यह दोनों लाइन को क्या करेंगे मैच करते हैं और वापस से आते हैं इस एंगल पर जिसको हम लोग 90 डिग्री लिया था तो यहां पर हम किसी भी पॉइंट पर एक सेट कर लेते हैं और यहां से हमको हाइट मेंसन करना है जो हमारे पास तीन त्यमेंस्क्राइट होगे हैं यह 120 और यह 50 में आप हमको एक लाइन जन जनेरेट करना है यहां से is 40 इन में पर तो 40 में पर जनेरेट करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा हमको पता है कि यह लाइन और इमारा 90 है तो इस लाइन के reference में हमेक laine generate करेंगे उसके लिए हमको क्या करना होगा इससे हम पहले match कर लेते हैं इस lines है और इसको आगे क्या करते है रूल-ब कर देते हैं कि और यहां ले जाने के बाल यहां पेख reference point generate कर लेंगे कि यह इस पॉइंट का क्या यूज है यह हम बताते हैं अभी इसको क्या करेंगे अब कि इस पॉइंट से हमको क्या करना है यहां पर किसी भी एक पॉइंट पर सेट करेंगे इसको और इस पॉइंट से मैच करके इस और इस पॉइंट को मैच करके यहां से हमको कितना जनरेट करना 40 10 20 30 और यह हो गया है हमारा 40 और इसके बाद क्या करना है वापस से यहां हमको 20 mm का एक लाइन जनरेट करना उसके लिए क्या करेंगे इस लाइन को रेफरेंस लेंगे और इसको कैरी आउट करेंगे यहां से इसके रेफरेंस पर रोल अप करके यहां तक ले जाएंगे और फिर यहां पर एक रेफरेंस पॉइंट जनरेट करेंगे कि कि हो गया हमारा पाइंट जहंके अब क्या करेंगे यहां से 20 जनारेट करना है लोत हुए अब क्या करेंगे कि इन दोनों लैन को मैच कर देते हैं यह अल्रेड़ी 30 यह यह फिर हम 90 डिगरिए तो इस 30 की लाइन को रैफरेंस लेकर हम आगे केड़ी ब्रइडार वत के अए और एक लाइन करो कि कि मेज के बंदया हो रहा है लेके कि थे इन दोनों लाइन को मैच कर दीश में का तो तो कर देता है इसको कि हो गया यह जन्रेट है अब नेक्स टेप हमारा क्या होगा कि यहां से ओंको 50 लेना और यहां से 50 लेना तो उसके लिए क्या करेंगे यह 30 डिग्री लाइन हमारा इसको रेफरेंस लेंगे और यहां से इसको कैरी करना है को कि यहां से इसको कि रूल करके यहां तक ले गए और यहां कहीं भी एक रेफ्रेंस पॉइंट जनेरेट कर दिया अब क्या करना है इन दोनों पॉइंट को मैच करते हुए कि यहां से 50 mm को लेना है कि 10 20 30 40 और यह 50 मारा जो कि 80 पर आ रहा है ठीक है इन दोनों को मैच कर देते हैं नेक्स सेम स्टेप क्या करेंगे यहां से हम इसको आगे रूल अप करते हुए ले जा सकते हैं लेकिन फिर एक रेफ्रेंस पॉइंट हमको जनेरेट करना है तो यहां से क्या करते हैं इसको और फिर मैच करते हैं इस लाइन के साथ और इसको आगे है और इसको आगे रूल कर देंगे और यहां से एक रेफरेंस पॉइंट जनेरेट कर लेंगे कहीं पर भी और वापस इसको क्या करेंगे इसी एक 30, 40 और 50 जो कि हमारा 70 पर आ रहा है ठीक है हो गया यह दोनों मैच इसके बाद क्या करना है वापस से इस लाइन को रेफरेंस लेंगे है है कि यह 30 डिगरि है हमारा और इसको आगे रूल आप करके करेंगे हम लोग और इस लाइन को कॉपी करके do यहां पर लाइन जोंड़te कर सकते हैं यहां किया रखना यहां से हमको हाइट लेना तो मैं यहां से टव कि यहां से इसको रूब कर लेते हैं और यहां ले आता है कि इस पॉइंट पर अब होगत है यहां से एक पॉइंट कर देते हैं राफ रेफरेंस पॉइंट वह इहाँ पे लिया कि और अभी दोनों को मैक्श करते हुए यहां से टॉंटी का हाई टे लेटा हो जाएगा करते हैं यहां पर इस पॉइंट पर रोटर mail कर लेते हैं कि इसके बाद किसी ह Ethan से मैच करके 8 कि अब क्या करेंगे यहां से 10 और यह 20 अब क्या करते है इसको मैच मैच कर देते हैं फिर से 30 डिग्री पर इसको रेफरेंस लेकर इसको यहां से केरी आउट कर रहे हैं यहां पर रोल अप करके लिए जा रहे हैं यह देखिए थोड़ा से वैल कर रहा है इसको इस लाइन से कर दे रहे हैं कि आगहां या हो जा रहा है अब इसको क्या करेंगे Rick कर देंग को यह मैच हो गया इसके बाद नेक्स टैप हम को ज्या करना है यहां से 50 का लाइन जरेरेट करना और यहां से फिटी और इन दोनों को मैच कर देना तो सिंपली क्याבर रहा है सबसे पहले इस लाइन को curry अ यहां से एक रोल अप करके एक पॉइंट जनेरेट करेंगे हम यहां पर एक रेफरेंस पॉइंट हम ले लेते हैं यहां पर कहीं भी इसको यहां ले लिए और यहां से हमको कितना लेना 50 10, 20, 30, 40 और यह रहा हमारा 50 दोनों को मैच कर दिए चीक है अब क्या करना है वापस से यहां पर भी हमको एक 50 लेना है या फिर इस लाइन को हम डाइट ली भी मैच कर सकते हैं क्योंकि आल्रेडी हमारे पास क्या किया हुआ पॉइंट जनेरेट है हमारा इन दोनों को मैच से भी मिला सकते है यह दोनों पॉइंट को मैच कर देंगे और यह दोनों पॉइंट को मैच कर देंगे यह हो गया हमारा आइसोमेट्रिक डॉइंग जनेरेट हो गया जो कि हम लोग ने सिफ दो इंस्टूमेट के मदद से बनाया और यह हमारा रोलर स्केल और यह प्रोटक्टर के मदद से थैंक्यू सो मच